दोस्तों SIP mutual fund यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, तो यहाँ पे तीन तरीके हैं इन्वेस्टमेंट करने के। अगर इन तीन तरीकों के जरिए से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो SIP में तो आपको 10 करोड़ रुपए तक का रिटर्न यहाँ पे मिल सकता है। तो तीन तरीके क्या हैं, यानी कि SIP investment formulas, यहाँ पे हम आपको वीडियो में बताएंगे। फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दस हज़ार रुपये तक का यहाँ पे लमसम अमाउंट आपके पास इकट्ठा हो जाएगा। और तीन रूल, ज़्यादा हैवी रूल नहीं है, नॉर्मल रूल है दोस्तों। अगर इन तरीकों से आप चलते हो तो अच्छा खासा यहाँ पे कॉर्पस आप बना सकते हो। तो चलिए एक एक करके जानते हैं तीन रूल ये कौन से हैं। अगर चैनल के ऊपर दोस्तों पहली बार आप आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक किए बिना कहीं मत जाना, क्योंकि इस तरह के वीडियो आपको रेगुलरली इस चैनल के ऊपर मिलते रहते हैं। चलिए जानते हैं एक एक करके तीनों रूल क्या यहाँ पे कहते हैं। तो सबसे पहला हम यहाँ पे बात कर लेते हैं फर्स्ट रूल की। तो पहला रूल बोलता है दोस्तों फिफ्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन। तो यहाँ पे पंद्रह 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 का क्या मतलब है आगे मैं बताऊंगा। दूसरा रूल है दोस्तों पंद्रह पंद्रह और तीस। और थर्ड रूल आपका बोलता है दोस्तों यहाँ पे पच्चीस यानी कि ट्वेंटी फाइव एंड थर्टी। ये तीन रूल हैं, एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ कि तीन रूल क्या यहाँ पे कहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात कर लेते हैं फर्स्ट रूल की। तो फर्स्ट रूल हमारा क्या बोलता है, पंद्रह पंद्रह पंद्रह। तो इसके ज़रिए दोस्तों अगर आप पंद्रह साल तक का फिफ्टीन ईयर्स इन्वेस्टमेंट करते हो पंद्रह परसेंट एनुअल रिटर्न की दर से और पंद्रह हज़ार रुपये अगर इस तरीके से आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका जो लमसम अमाउंट जो है वो वन सी आर हो जाएगा, यानी कि एक करोड़ रुपए का। हम इसको कैलकुलेटर के माध्यम से भी पूरा अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। जस्ट पहले एक एग्जांपल के तरीके से हम समझ लेते हैं। तो पंद्रह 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 का रूल ये बोलता है कि पंद्रह साल तक पंद्रह परसेंट रिटर्न की दर से अगर पंद्रह हज़ार रुपये आप मंथली इन्वेस्ट करते हो तो एक करोड़ रुपये आपका यहाँ पे लमसम अमाउंट बन जाएगा। दूसरा रूल क्या बोलता है दोस्तों, तो दूसरा रूल ये बोलता है पंद्रह पंद्रह तीस, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये फिफ्टीन परसेंट एनुअल रिटर्न और यहाँ पे थर्टी ईयर्स। अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये पंद्रह परसेंट वार्षिक दर से और इन्वेस्टमेंट आप करते हो तो आपका जो अमाउंट है वो टेन सी आर हो जाएगा, यानी कि दस करोड़ रुपए। और तीसरा हमारा रूल बोलता है दोस्तों, थर्ड रूल बोलता है twenty five year and thirty years of age, यानी कि आपने पच्चीस साल की उम्र में इन्वेस्टमेंट चालू किया और तीस साल की उम्र में इन्वेस्टमेंट चालू किया, इन दोनों उम्र में आपका यहाँ पे जो अमाउंट है वो टू एक्स हो जाता है। यानी कि आपने पच्चीस साल की उम्र में अगर इन्वेस्टमेंट किया है और आपका जो लमसम अमाउंट एक करोड़ बनता है, वहीं अगर आप तीस साल की उम्र में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हो तो आपका लमसम अमाउंट जो है मात्र पचास लाख रुपए रहेगा, यानी कि आधा अमाउंट यहाँ पे हो जाता है। और सेम इसका उल्टा पच्चीस साल की उम्र में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हो तो एक करोड़ बनेगा और तीस साल की उम्र में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हो मैं उल्टा बोल गया यहाँ पे, 25 साल की उम्र में स्टार्ट करते हो तो आपका 2 करोड़ बनेगा और 30 साल की उम्र में करते हो तो आपका 1 करोड़ रुपए बनेगा। इसको आप कैलकुलेटर के माध्यम से समझ लेते हैं। हमने यहाँ पे ई एम आई कैलकुलेटर खोल लिया, यानी कि एस I P calculator open आपके लिए कर लिया है। यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों कि हमने यहाँ पे अमाउंट सेलेक्ट किया है पंद्रह हज़ार रुपये और ये पंद्रह परसेंट रिटर्न और यहाँ पे पंद्रह साल के लिए हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। जब हम यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं, यानी कि कैलकुलेट के ऊपर जब यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे देख सकते हो एक करोड़ और दो लाख रुपए का यहाँ पे जो कॉर्पस हमारे लिए इकट्ठा हो रहा है। तो ये पंद्रह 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 वाला रूल है। अब हम यहाँ पे पंद्रह पंद्रह तीस वाला अगर रूल फॉलो करके एक बार देखते हैं और यहाँ पे कैलकुलेट के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों कि हमारा जो लमसम अमाउंट है वहाँ पे लगभग दस करोड़ और इक्यावन लाख यानी कि साढ़े दस करोड़ के आसपास हो गया है। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों। अब मैं आपको बताता हूँ, अगर आप तीस साल के लिए पैसा इन्वेस्ट करते हो तो आपके पास दस करोड़ और इक्यावन लाख रुपए इकट्ठे हुए हैं। वहीं पर अगर आप पच्चीस साल के लिए इन्वेस्ट करते हो, वो जो मैंने आपको बताया है कि आपने पच्चीस साल की उम्र में अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है या फिर तीस साल की उम्र में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है, उसके बीच में काफ़ी अंतर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे पच्चीस साल के लिए हम यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं और यहाँ पे जब कैलकुलेट के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों, जब तीस साल के लिए कैलकुलेट किया था तो हमारा साढ़े दस करोड़ हुआ था और जो पच्चीस साल के लिए इन्वेस्ट किया है तो यहाँ पे लगभग पाँच करोड़ के आसपास का हमारा कॉर्पस इकट्ठा हुआ है। तो यहाँ पे लगभग आधे का फ़र्क आपको दिख रहा होगा। वही है दोस्तों कि जब आप जल्दी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हो तो आपको जल्दी फ़ायदा ज़्यादा होता है और जब लेट इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हो तो आपको फ़ायदा कम होता है। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यहाँ पे हमने लेके चाहे पच्चीस साल से लेके और आपने पचपन साल की उम्र तक इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया, यानी कि तीस सालों के लिए। वहीं पे अगर आपकी एज तीस में स्टार्ट करते हो और पचपन होते होते आपकी पच्चीस साल आपके पास बचते हैं, वहीं पे आपका जो इन्वेस्टमेंट और रिटर्न जो है वो लगभग आपको आधा मिलेगा। तो इन चीज़ों में यही फ़र्क है दोस्तों, जब इन्वेस्टमेंट आप कब स्टार्ट कर रहे हो ये काफ़ी मैटर करता है इन चीज़ों में। तो अभी हम चलते हैं वापस से अपने वीडियो के ऊपर और थोड़ा और डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि कैसे यहाँ पे पंद्रह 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 और पंद्रह पंद्रह तीस रूल फॉलो करता है। तो इसी तरीके से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो, और एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो पंद्रह परसेंट का रिटर्न आप यहाँ पे हम लेके चल रहे हैं, ये पंद्रह परसेंट का जो रिटर्न है वो आप हमारे वीडियोज़ अगर पुराने देखोगे तो आपको देखेगा वहाँ पे बीस बीस परसेंट पच्चीस परसेंट तक के भी रिटर्न यहाँ पे जो है काफ़ी Mutual Fund ने दिए हैं। तो पंद्रह परसेंट का जो रिटर्न है वो लेना किसी भी Mutual Fund के माध्यम से और SIP के माध्यम से कोई बड़ी बात नहीं है, काफ़ी सिंपल और आसानी से आपको पंद्रह परसेंट का रिटर्न अचीव हो जाता है। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लग रही है दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया हो जाए। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर अभी तक आपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया है, इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने का प्लानिंग कर रहे हो तो आप Groww App के माध्यम से कर सकते हो। Groww App का जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक चीज़ बड़ी खास है इसमें दोस्तों कि आप जब यहाँ पर रजिस्टर करते हो तो आपको तीन सौ रुपये का बोनस मिलेगा, यानी कि आप अपनी पहली ईएमआई जो है जो SIP की जो ईएमआई है यहाँ से आप पे कर सकते हो। पहली ईएमआई पे करने के लिए आपको तीन सौ रुपये यहाँ पे मिल जाएंगे और अगर किसी अपने दोस्तों को रेफ़र आप करते हो तो आपको हर रेफ़र के ऊपर तीन सौ रुपये मिलेंगे। तो अभी ज्वाइन कीजिएगा Groww App, लिंक डिस्क्रिप्शन मैंने दिया हुआ है। तो ये चीज़ें हो गई है क्लियर दोस्तों। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।